नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। तो यारे बच्चों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग class 8 Social Science यानी कि सामाजिक विज्ञान के मोस्ट वीवीआई 50 वायरल एमसीक्यू प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, जो कि 16 मार्च को जो आप सभी का फाइनल बोर्ड एग्जाम है, इसमें ये सब क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाएंगे यानी कि देखने को मिलेगा। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहें और इस चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अब इसके बाद आपका मैथ, इंग्लिश और हिंदी के क्वेश्चन को अपलोड किया जाएगा। और हाँ प्यारे बच्चों, इससे पहले आपका साइंस यानी कि विज्ञान के 50 वीवीआई वायरल एमसीक्यू क्वेश्चन यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को अपलोड कर दिया गया है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, आप लोग उसे वहां से जाकर के देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको जिस तरह का क्वेश्चन करवा रहा हूँ, ऐसे ही क्वेश्चन आप सभी के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसलिए आप लोग एक भी क्वेश्चन को मिस मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है आपका कि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग थे। ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए यहाँ पे बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर को देख रहे और सोच रहे कि क्वेश्चन 1 नंबर से स्टार्ट होना चाहिए, 101 नंबर से स्टार्ट हो रहा। तो देखिए बच्चों, आपका 3 सब्जेक्ट मैथ, साइंस और Social Science, ये तीनों का एग्जाम आपका सेकंड सीटिंग में होगा और एक साथ एग्जाम होगा। देखिए 1 से लेकर के आपका 50 तक का जो क्वेश्चन होगा वो मैथ का क्वेश्चन होगा, 51 से लेकर के 100 तक का जो क्वेश्चन होगा वो आपका साइंस का क्वेश्चन होगा, और 101 से लेकर के 150 तक का जो क्वेश्चन होगा वो आपका Social Science का क्वेश्चन होगा, ठीक है। इसी प्रकार से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा और तीनों का एग्जाम एक साथ हो रहा है, इस वजह से आपका जो Social Science का क्वेश्चन आपका शुरू होगा वो 101 नंबर से शुरू होगा, ठीक है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। इस पे आपको ज्यादा ध्यान नहीं देना है, क्वेश्चन पे आपको ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन मैंने बता दिया। पहला क्वेश्चन आपका क्या था कि भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो वारेन हेस्टिंग थे। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? तो औरंगजेब की मृत्यु आपका 1707 में हुआ था। ऑप्शन नंबर 3 इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में पहला चाय बगान कब लगाया गया? तो ये आपका 1835 में लगाया गया था। ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि रैयतवाड़ी व्यवस्था कहाँ लागू की गई? तो ये आपका बंबई और मद्रास में लागू किया गया था। ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि बिरसा मुंडा के पिता का क्या नाम था? तो बिरसा मुंडा के पिता का नाम सुगना मुंडा था। ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश किस जिले की ओर से हुआ था? तो ये आपका सिंहभूम जिले की ओर से हुआ था। ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि बक्सर युद्ध के समय मुगल बादशाह कौन था? तो उस समय मुगल बादशाह आपका शाह आलम द्वितीय था। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए बच्चों, अगला क्वेश्चन है कि भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो भारत का क्षेत्रफल आपका बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि खेरवार विद्रोह की शुरुआत किसने की? तो खेरवार विद्रोह की शुरुआत आपका नीलांबर और पीताम्बर ने किया था। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि बस्तर विद्रोह कब हुआ था? तो ये आपका 1910 में हुआ था। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था किस गवर्नर जनरल के समय शुरू हुई? तो ये आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस ने शुरू किया था और कब किया था? तो याद रखिएगा सत्रह सौ तिरानवे में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन लॉर्ड कॉर्नवालिस। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय संग्रहालय कहाँ बनाया गया है? तो ये आपका नई दिल्ली में बनाया गया है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि अंग्रेजों ने अपनी पहली कोठी कहाँ स्थापित की? तो ये आपका सूरत में स्थापित किया था। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो ये आपका सत्रह सौ तिहत्तर में हुआ था। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि बंगाल में नील विद्रोह कब हुआ? तो बंगाल में नील विद्रोह आपका अठारह सौ उनसठ से साठ में हुआ था। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि कौन से जनजाति खुद को जंगल की संतान मानते थे? तो ये आपका बैगा जनजाति मानते थे। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि वास्को डी गामा भारत के किस बंदरगाह पर पहुंचा? तो ये आपका कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये कब पहुंचा था? तो याद रखिएगा चौदह सौ अंठानवे में, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित संसाधन है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा कैंसर उपचार की औषधि, ये आपका मानव निर्मित संसाधन है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। और इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि जो संसाधन सभी जगह पाए जाते हैं, यानी कि क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि जो संसाधन सभी जगह पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो उसे सर्वव्यापी संसाधन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत है, तो पवन ऊर्जा भी आपका गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत है, सौर ऊर्जा भी है और ज्वारीय ऊर्जा भी है, यानी कि ये तीनों आपका गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत है। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार इनमें से सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि उद्योगों की जननी किस खनिज को कहते हैं? तो ये कोयला को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि देश के युवा में कौशल विकास हेतु प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब से चलाई जा रही है? तो ये आपका 2015 से चलाया जा रहा है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि जिन खनिजों को निकालने के लिए गहन कूपों की खुदाई की जाती है वह है, तो वह आपका आखनन है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि पश्चिम एशिया का खनिज तेल किस प्रकार का संसाधन है? तो ये आपका वास्तविक संसाधन है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा मानव निर्मित संसाधन है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा मशीन। मशीन आपका एक मानव निर्मित संसाधन है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा संभाव्य संसाधन है? तो केरल में मोनोजाइट ये आपका एक संभावित संसाधन है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो भारत का बिस्मार्क आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा और इसे लौह पुरुष भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि विश्व में सबसे बड़ा एवं लिखित संविधान किस देश का है? तो ये आपका भारत का है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। भारत का जो संविधान है विश्व का सबसे बड़ा और लिखित संविधान है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान में मौलिक अधिकार कितने हैं? तो वर्तमान में छह मौलिक अधिकार है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? तो भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत कब गणतंत्र घोषित हुआ? तो ये आपका 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र घोषित हुआ था। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता का उन्मूलन का प्रावधान किया गया है? तो ये आपका अनुच्छेद सत्रह में, ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में दो बार लगातार राष्ट्रपति कौन निर्वाचित हुए हैं? तो ये आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये लगातार दो बार आपका शुरू शुरू में राष्ट्रपति बने थे। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में वोट देने की न्यूनतम उम्र है, तो ये आपका अठारह वर्ष है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अठारह वर्ष से कम उम्र के लोग आपका वोट नहीं दे सकते हैं। अठारह वर्ष या इससे अधिक उम्र वालों का वोटर आईडी कार्ड बनता है और वही लोग वोट देते हैं, मतदान करते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये जो सरदार वल्लभ भाई पटेल है ये भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री, क्या प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री भी था, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में वन्य जीव अभयारण्यों की संख्या है तो कितनी है? तो ये आपका तीन सौ बहत्तर है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि वन अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ? तो ये आपका दो हज़ार छह में पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है क्या बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? तो बयालीसवां संविधान संशोधन आपका ये उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी किस प्रकार का मौलिक अधिकार है? तो ये आपका स्वतंत्रता का अधिकार है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन है कि इनमें से अजैव संसाधन है, तो मृदा आपका अजैव संसाधन है। अजैव का मतलब क्या हुआ? जिसमें जीव ना हो, जिसमें जान ना हो, ठीक है। तो मृदा आपका जीव है क्या? नहीं ना, तो ये आपका अजैव संसाधन है, ठीक है। बाकी बात मानव, पौधे, जंतु, ये सब क्या है? अजैव संसाधन है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि वैसे संसाधन जिनकी मात्रा ज्ञात होती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे वास्तविक संसाधन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि झारखंड में कोयला उत्पादक क्षेत्र है, तो ये आपका धनबाद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे गहरी सोने की खान कौन है? तो ये आपका कोलार है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। को जो आप लोगों ने केजीएफ मूवी देखा है ना जी, केजीएफ, केजीएफ का फुल फॉर्म क्या हुआ? कोलार गोल्ड फील्ड, ठीक है। तो वहाँ पे केजीएफ मूवी में आपका कोलार गोल्ड फील्ड के बारे में ही दिखाया गया है, जो भारत विश्व के, भारत की ही नहीं विश्व की सबसे गहरी सोने की खान है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि आदिवासी शब्द का अर्थ है, तो इसका अर्थ होता है मूल, मूल निवासी। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्र ध्वज का आदर करना हमारा, तो हमारा ये क्या है? मौलिक कर्तव्य है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? तो ये आपका उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? तो ये आपका भाग तीन में मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि लौह पुरुष किनकी उपाधि है? तो पहले भी मैंने आप सभी को बताया कि लौह पुरुष किसे कहा जाता है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये जो क्वेश्चन मैंने आप सभी को बताया ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था, यानी कि पिछला जो पूछा गया था, सो पिछला साल जो पूछा गया था वो। तो देखिए इसी प्रकार के क्वेश्चन आप सभी के बोर्ड एग्जाम में इस बार भी आएगा और इससे मान के चलिए ना दस क्वेश्चन आपके हूबहू बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।